ओन सिरी गनेशाइनमा दोस्तो एश्टो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज इकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 13 जनवरी सुक्रवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगो से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नहीं नहीं वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सुक्रवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तों इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तों साति सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आपको आज सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों साति सात आज आपको आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारातमक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारे छित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का समय आर्थिक द्रश्टी कोण से आपके लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आपको इनया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तों साति सात्व आज आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अतवा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छितर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छित्र में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों द्वारा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच अनबन हो सकती हैं इसलिए आज आप किरोध पर नियंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यता विवाद में फश सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तों आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों को भी किसी प्रिकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिती आपके विपनीत हो सकती हैं इसलिए दोस्तों तैयार हो जाईए और संभावनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय हैं इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परेशानी हो सकती हैं इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुबब व्यक्ति से सला लेने की आवशकता पड़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिससे सारारिक तथा मांसिक रूप से आज आप ऐस्वस्त का अनुबब कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं सकारातमक सोच वे आत्म विश्वास काररों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं के वृत्धी हो सकती है लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याएं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तो बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के से रहने वाली है दोस्तो आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरूत है तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाईत हैं तो प्रेम विवाखे आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साज़ा कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनुकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती है तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शानती, सदबाव, रोमांस आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारेच छेत्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शेय करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कार्रे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे जैं दोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा दहन लाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जैंदोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साथी साथ विध्यारतियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी स्वास्त में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानियां कु रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तो आज आप इस चनान आदी से निर्वत्र होने के बाद दो रोटी ओपर खीर रख कर मा लक्षमी का इसमरन करते हुए गाए को खिलाएं और अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तो ऐसा करने से मा लक्षमी बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगी जो विए आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगी और आपके सबी मनों काम नए मा लक्षमी के आशिरवाद से अवश्य ही पूर्ण होंगी और आपक हैं